हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में Quadrilaterals में हम लोग एक थ्योरम को देखने वाले हैं। आइए देखते हैं थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है। तो यहाँ बोला जा रहा है कि if the diagonals of a quadrilateral are equal and bisect each other at right angles then prove that the quadrilateral is a square. यानी हमारे पास एक Quadrilateral दिया हुआ जिस Quadrilateral का दोनों डायगोनल का लेंथ इक्वल है, साथ ही साथ दोनों डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है राइट एंगल पे, then show करना है कि Quadrilateral क्या होगा, Square होगा। तो Square होने के लिए हमको दिखाना होगा कि सबसे पहले चारों साइड का लेंथ इक्वल है और साथ ही साथ दिखाना होगा कि एंगल का मेजर कितना है, 90 डिग्री है, इसके बाद Square हो जाएगा। तो आइए जो हमको इन्फॉर्मेशन दिया हुआ पहले उसको हम लिखते हैं और then उस इन्फॉर्मेशन के थ्रू हम लोग आगे बढ़ेंगे। कंसंट्रेट होकर के आपको देखते रहना। तो यहाँ पे एक Quadrilateral हमारा हो गया ए बी सी डी, इसमें दो डायगोनल है, पहला डायगोनल हमारा ए सी है और दूसरा डायगोनल क्या है, बी डी है। दोनों एक दूसरे को परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट कर रहा है, मान लेते हैं पॉइंट ओ पे। तो बाइसेक्ट करने का मतलब क्या हुआ कि ओ ए जो है ओ सी के इक्वल हो जाएगा, ओ बी जो है ओ डी के इक्वल हो जाएगा। परपेंडिकुलरली है यानी यहाँ पे एंगल 90 हो जाएगा, तो एक 90 बना दी तो समझिए बाकी जो तीन बच रहा है ए बी आपका कितना हो जाएगा, 90 90 ही हो जाएगा। इसमें दिया हुआ कि डायगोनल का लेंथ भी इक्वल है, यानी बी डी जो है किसके इक्वल है, ए सी के इक्वल है। तो हमको शो करना है कि ए बी सी डी क्या होगा, Square होगा। कंसंट्रेट होकर के देखिएगा, सबसे पहले जो दिया हुआ उस पर काम करते हैं। तो लिखेंगे यहाँ से suppose, suppose A B C D is a quadrilateral in which, इसमें क्या क्या दिया हुआ लिखेंगे, in which diagonals A C and B D intersect each other at point O such that, और इसमें क्या क्या दिया हुआ सो देखिए, सबसे पहले दिया हुआ है कि इसके डायगोनल का लेंथ इक्वल है, यानी ए सी जो है किसके इक्वल है, बी डी के इक्वल है। फिर दिया हुआ कि इसका डायगोनल जो है एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है, यानी ओ ए जो है ओ सी के इक्वल एंड ओ बी जो है किसके इक्वल, ओ डी। और साथ ही साथ ये भी दिया हुआ कि परपेंडिकुलरली बाइसेक्ट कर रहा है, यानी ए सी जो है बी डी पे क्या है, परपेंडिकुलर है। एक बार फिर से देखिए, इस Quadrilateral A B C D में आपको दिया हुआ कि दोनों डायगोनल का लेंथ इक्वल है, यानी ए सी बी डी के इक्वल है। फिर दिया हुआ एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है, यानी आधा आधा बांट रहा है, तो ओ ए ओ सी के इक्वल, ओ बी ओ डी के इक्वल। साथ ही साथ दिया हुआ कि यहाँ पे जो एंगल बना रहा है बी कितने का बना रहा है, तो नाइन्टी डिग्री का बना रहा है। हमको शो करना है कि ए बी सी डी क्या होगा, Square होगा। यानी यहाँ लिखते हैं और टू प्रूफ में हमको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा कि A B C D is a square, हमको दिखाना है कि ए बी सी डी क्या होगा, Square होगा। कंसंट्रेट होकर के देखिए, तो Square होने के लिए हमको दिखाना होगा कि सबसे पहले इसके चारों साइड का लेंथ इक्वल है, तो चारों साइड का लेंथ इक्वल है तो रोम्बस भी हो सकता है। तो इसके लिए आपको क्लियर करना होगा कि इसमें एंगल का मेजर कितना है, 90, एक 90 दिखा दीजिएगा तो चारों ऑटोमेटिक 90 हो जाएगा और उसके बाद Square शो हो जाएगा। तो सबसे पहले लिखेंगे since, since diagonals A C and B D bisect each other डायगोनल ए सी और बी डी जो है एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है, इसलिए हमारा लिखेंगे A B C D is a parallelogram हो जाएगा। आपको पता है कि अगर किसी Quadrilateral का डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है तो उसको हम लोग पैरेललोग्राम बोल सकते हैं। तो ए बी सी डी हमारा क्या हो जाएगा, पैरेललोग्राम हो जाएगा। और जब पैरेललोग्राम होगा तो पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड का लेंथ इक्वल होता है, यानी ए बी जो है किसके इक्वल हो जाएगा, ए बी जो है डी सी के इक्वल हो जाएगा। एंड इधर से ए डी जो दिख रहा है ये हमारा किसके इक्वल हो जाएगा, बी सी के। इसको इक्वेशन फर्स्ट बना लेते हैं, ठीक है। यानी ए बी सी डी आपका एक पैरेललोग्राम हो गया, तो पैरेललोग्राम को अपोजिट साइड इक्वल होता है, उसको हम लिख लिए। अब ध्यान से देखिए आगे हम क्या काम करने वाले हैं, हमको तो चारों साइड ना इक्वल दिखाना होगा, तो इसके लिए हम दो ऐसे ट्रायंगल का सिलेक्शन करेंगे कि जिसमें दो लगातार साइड आ जाए। जैसे मान लेते हैं कि एक में साइड ए बी आ जाए और दूसरे में साइड बी सी आ जाए, इसका ख्याल हम रखेंगे। तो एक ट्रायंगल लेते हैं ए ओ बी, इसमें साइड ए बी आ रहा है। एक ट्रायंगल लेते हैं बी ओ सी, तो इसमें साइड बी सी आ रहा है। हम दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट करेंगे तो हमारा ए बी जो है बी सी के इक्वल हो जाएगा, और जैसे ही ए बी बी सी के इक्वल होगा और इसके साथ हम कंक्लूजन लेंगे तो इसके बाद हमारा चारों साइड इक्वल हो जाएगा। तो देखिए लिखते हैं, लिखेंगे यहाँ से in triangle A O B and triangle B O C, दोनों कॉन्ग्रुएंट करेंगे। इसका ओ ए जो है ओ सी के इक्वल है, ये हमारा क्वेश्चन में दिया हुआ। इसका आ, ओ बी जो है दोनों में दिख रहा है, O B equal to O B हमारा दोनों में क्या हो जाएगा, तो कॉमन हो जाएगा। इसके साथ ही साथ angle A O B, angle A O B ये किसके इक्वल हो जाएगा, तो एंगल बी ओ सी के हो जाएगा। क्वेश्चन में दिया हुआ परपेंडिकुलर यानी एंगल कितने का हो जाएगा, 90 का। एक बार ध्यान से देखिए, ओ ए ओ सी के इक्वल, ओ बी दोनों में कॉमन, ये आपका 90 और ए बी 90, यानी साइड एंगल साइड से दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। लिखेंगे therefore triangle A O B congruent triangle B O C by किस क्राइटेरिया से, तो एस ए एस से, ठीक है। और जब दोनों कॉन्ग्रुएंट होगा तो सी पी सी टी से हमारा ए बी किसके इक्वल हो जाएगा, तो बी सी के इक्वल हो जाएगा। ए बी किसके इक्वल, बी सी के by C P C T. C P C T यहाँ कैसे काम किया, तो देख रहे हैं ना कि इस एंगल 90 के सामने ए बी है, तो यहाँ 90 के सामने कौन है, बी सी, यानी ए बी बी सी के इक्वल हो जाएगा। इसको इक्वेशन सेकंड बनाते हैं। अब थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा, अभी इसमें हम देख रहे हैं कि ए बी डी सी के इक्वल है और ए डी बी सी के इक्वल है, यहाँ देख रहे हैं ए बी बी सी के इक्वल है। तो यहाँ देखिए एक ए बी मिल रहा है, यहाँ बी सी मिल रहा है, दोनों बोल रहा है इक्वल है, तो इसका मतलब कंक्लूजन करेंगे तो हमारा चारों इक्वल हो जाएगा। या आप ऐसे भी समझिए कि पहले हम दिखाएं कि ए बी डी सी के इक्वल है, यानी अगर एक्स है तो ए बी क्या हो जाएगा एक्स, फिर दिखाएं कि ए डी जो है बी सी के इक्वल है, यानी वाई है तो ए बी वाई, और अभी हम क्या दिखा रहे हैं कि ए बी बी सी के इक्वल है, यानी एक्स जो है वाई के इक्वल है, तो इसका मतलब चारों इक्वल हो गया। तो लिखेंगे यहाँ से from, from first and second, first and second से हम लिख सकते हैं कि A B equal B C equal C D equal D A, यानी चारों साइड का लेंथ क्या हो गया, इक्वल हो गया। तो इतना से अभी Square क्लियर नहीं होगा, Square के लिए आपको एंगल भी एक दिखाना होगा 90 का, एक एंगल दिखा देंगे तो बाकी भी 90 हो जाएगा। तो आइए अब उतना पे काम करते हैं कि एंगल को 90 कैसे दिखाएंगे। कंसंट्रेट होकर के आपको देखते रहना, उसके बाद आ, फिर आपका ये Square शो हो जाएगा।
तो एंगल 90 दिखाने के लिए हम क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा। इसके लिए हम दो ट्रायंगल का सिलेक्शन करते हैं, ठीक है। एक में डायगोनल बी डी आता हो और दूसरे में डायगोनल क्या आता हो, ए सी आता हो। तो देखिए एक ट्रायंगल हम ले रहे हैं ए बी सी और एक ट्रायंगल ले रहे हैं बी ए डी, दोनों को कॉन्ग्रुएंट करेंगे। लिखेंगे यहाँ से in triangle A B C and triangle B A D. ध्यान से देखिएगा क्या लिखते हैं। अब दोनों ट्रायंगल में आते हैं तो इसका ए डी जो है इसके बी सी के इक्वल है, जस्ट दिखाएं अभी हम। ए डी जो है किसके इक्वल है, बी सी के इक्वल है। आपका ए बी जो दिख रहा है दोनों में कॉमन है, A B equal A B हमारा दोनों में क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा। फिर यहाँ से जो देख रहे हैं इसका ए सी इसके बी डी के इक्वल हो जाएगा, क्वेश्चन में दिया हुआ, क्वेश्चन में दिया हुआ ना कि दोनों का डायगोनल का लेंथ क्या है, इक्वल है, ये हमारा गिवन हो गया। तो फाइनली आप ध्यान से देखिएगा ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल बी ए डी में तो तीनों साइड का लेंथ इक्वल हो गया। तो जब तीनों साइड बराबर हो जाएगा तो एस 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 से हमारा ट्रायंगल ए बी सी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा किसके, ट्रायंगल बी ए डी के। किस क्राइटेरिया से, तो एस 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 से। जब दोनों कॉन्ग्रुएंट होगा तो सी पी सी टी से देख रहे हैं ना, यहाँ बी डी के सामने एंगल बी ए डी बन रहा है, तो इधर ए सी के सामने कौन बन रहा है, तो ए बी सी बन रहा है, यानी दोनों एंगल इक्वल हो जाएगा। तो लिखेंगे therefore angle A B C equal angle B A D by C P C T से, ठीक है यहाँ तक। अब ये आपको पहले ही दिखा चुके हैं कि पैरेललोग्राम है, तो पैरेललोग्राम का मतलब अपोजिट साइड पैरेलल, तो ये दोनों पैरेलल, तो ये हमारा ट्रांसवर्सल हो जाएगा। तो आपका को इंटीरियर एंगल से दोनों एंगल का सम कितना हो जाएगा, तो 180 हो जाएगा। ऐसे भी आप जानते हैं कि पैरेललोग्राम में कोई भी दो कंसेक्यूटिव इंटीरियर एंगल लीजिएगा तो उसका सम 180 होता है, तो इसका और इसका सम 180। तो लिखेंगे यहाँ से since angle A B C plus angle B A D equal कितना, तो 180, और दोनों का लेंथ इक्वल है तो इसको एक्स मान लीजिए। तो यहाँ से हो जाएगा इसके जगह एक्स और इसके जगह भी एक्स इक्वल 180, यानी यहाँ से हो जाएगा टू एक्स इक्वल 180, यानी एक्स इक्वल कितना, तो 90। एक्स कितना होगा 90। तो हम क्या बोल सकते हैं कि therefore angle B A C sorry B A D हमारा कितना हो गया, 90 हो गया। ए बी सी की बात करेंगे तो ये भी 90 हो जाएगा। तो अगर हम यहाँ पे दिखा लिए कि इसके चारों साइड का लेंथ इक्वल है और कोई एक एंगल का मेजर 90 है, तो इतना ही से क्लियर हो जाएगा कि हमारा क्या है, Square है। चूंकि जब एक 90 होगा ना तो इसमें वर्टिकली एंगल इक्वल हो जाएगा, चूंकि चारों साइड इक्वल है तो ये 90 है, ये भी 90 हो जाएगा, चूंकि दोनों का सम 180, तो एक निकाल लेंगे 90, फिर इसके अपोजिट में 90, फिर इसके अपोजिट में 90, ऐसे करके हो जाएगा। आप ऐसा समझ सकते हैं कि ए बी सी डी का देख रहे हैं ना कि चारों साइड इक्वल हो गया, तो चारों साइड इक्वल होने का मतलब आपका रोम्बस भी तो हो जाएगा, तो वहाँ से भी हो जाएगा सब। बहुत सारा क्राइटेरिया जिसे हम लिख सकते हैं। तो एक 90 होगा, इतना ही से हमारा क्लियर हो गया। तो लिखेंगे hence A B C D is a क्या हो जाएगा, तो Square हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम लोग क्या देखें कि अगर हमारे पास कोई एक Quadrilateral है, उसके दोनों डायगोनल का लेंथ इक्वल है, दोनों डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है परपेंडिकुलरली, देन उस Quadrilateral को हम लोग क्या बोलेंगे, Square बोलेंगे। आशा करते हैं वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। मिलेंगे अगले वीडियो में। Thank you.